भाई जनता सरकार मोर्चा पहुँच लिया है जालोर में। जालोर के अंदर हम लोग पहुँचे हैं राजस्थान के अंदर। और आ, असली जो मकसद है देखो हमारे दोनों साथी यो खिंडके वाला है ना यो <laughs> इसका करा करा है यो सारा काम। यो नु का है सारे राज्य जाओगे सारे के सारे राज्य पूरे भारत के। पाछे देख लो पाछे दिखाऊँगा। आज क्या तारीख है? क्या तारीख है भाई सुनील सुशील?
तारीख भी भूल गया पता।
तारीख भूल गए कह दिन चल रहे। सारा की कमर भी लागी दुकड़। इस टाइम जालोर चवालीस किलोमीटर न्यून पाली 140 किलोमीटर और इस इस वक्त हम हैं ग्राम पंचायत रामसीन में। उधर देखोगे भीनमाल 28 किलोमीटर सांचौर 110 और यानी कि आप अहमदाबाद से केवल 200-250 किलोमीटर हैं। आ, आप लोगों को आज के संडे ना ये तो ध्यान होगा संडे है।
अच्छा संडे है
हाँ संडे है। तो सत्रह तारीख आज इसका मतलब संडे है तो। तो सत्रह तारीख आज है कल अट्ठारह तारीख कल हम अहमदाबाद होंगे और परसों हो सकता है कि हम गुजरात के अंदर ही किसी और स्टेट में हो। लेकिन गुजरात वाले साथी अहमदाबाद वाले साथियों को बता दें कि अहमदाबाद गुजरात में पूरे स्टेट के अंदर हर ज़िले के अंदर मीटिंग होने वाली है जनता सरकार मोर्चा की। राजस्थान में भी अभी हम लगभग तीन मीटिंग्स हम कंप्लीट करके आ लिए हैं और इस वक्त अभी हम कौन से ज़िले में थे? अभी इससे पहले? उदयपुर। अभी उदयपुर थे, उदयपुर से पहले अजमेर और उससे पहले जयपुर। और अब यहाँ से जालौर से जालौर में एक ख़ास मुलाकात है, अभी नहीं हम लोग ओपन कर रहे हैं आपको, बाद में यहाँ से निकलेंगे कल अहमदाबाद की तरफ में और बहुत जल्दी आपसे लोगों से मुलाकात होगी। सबसे बड़ी बात जो बताने की है वो ये है कि व्यवस्था परिवर्तन के लिए जो चले हुए हैं उसमें आने वाले वक्त में इस देश में, भारत के अंदर भी श्रीलंका जैसी स्थिति बताई जाने वाली है कि ये होगी। इसके लिए इशारा इन्होंने करना शुरू कर दिया, लोगों को साइकोलॉजिकल तरीके से तैयार करना शुरू कर दिया कि भाई ये स्थिति होगी तो तुम क्या करोगे। तो उस टाइम खातर ऐसे लोग तैयार कर रहे हैं, ऐसे लोगों को ढूंढ रहे हैं जो वाकई में सिचुएशन को समझते हैं। आने वाले टाइम में फूड की जो स्टोरेज है या फूड या जो प्रोसेसिंग है या खेती से जुड़े हुए जितने और व्यवसाय हैं उनको और कैसे मजबूत किया जाए, गांव को कैसे मजबूत किया जाए। तो इस पर नरेंद्र भाई दो बात कहूँगे कि सुशील भाई बताओ भाई। चल
भाई सभी साथियों राम राम सारे ने। भाई राजस्थान के जो साथी हैं हम उनको बता नहीं पाए और उनसे बिना मतलब बात हुए हम राजस्थान में आए हैं। तो यकीन मानिए कि आप राजस्थान में जितने भी ज़िले हैं तो सभी साथियों से हम पर्सनली भी मिल रहे हैं और जल्दी एक ओपन कॉल भी देंगे आप लोगों को।
मतलब ताकि हर ज़िले में जाके हम एक बार अपने इस तरह के साथी ढूंढ रहे हैं और जल्दी ही पूरे राजस्थान के कॉल देंगे जिसमें जनता सरकार मोर्चा गठन किया जाएगा। उसके लिए हम एक बार पहले फ़िल्टर कर रहे हैं कि किन किन लोगों को आपस में मिलवाना है। तो आप तैयार रहिए, अभी हम हमको बिना बताए आए हैं और जाते हुए हमारी कोशिश रहेगी कि हम चित्तौड़गढ़ होके जाएँ, जहाँ पे महाराणा प्रताप की जो समाधि स्थल है और जो उसका किला था, उसकी एक बार मिट्टी लेके मतलब हरियाणा लेके जाएँगे और उन साथियों को प्रेरणा देंगे जो मतलब जिनको लगता है कि बिना लड़े काम चलेगा, जिस तरह महाराणा प्रताप ने अंत तक, मृत्यु पर्यंत तक जो लड़ाई लड़ी थी गुलामी के खिलाफ उसकी उसी दिशा में हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, नहीं तो हमें कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा। और सभी साथियों से हमारा निवेदन है कि जिस तरह हमें एक मतलब एक टीस है, पीड़ा है, ये अपने अंदर लेके आइए, तभी हम सारे मिलके कोई रास्ता निकाल पाएंगे। नरेंद्र जी।
हाँ सुनील भाई।
असल में जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि जो विचार 10 साल पहले बीच में कहीं छूट गया था योद्धा के अचानक चले जाने के बाद, राजीव दीक्षित जी के जाने के बाद, वो विचार अब लाखों गुना बढ़ के और अब फैल चुका है। हर शहर, हर गांव तक राजीव दीक्षित निकल रहे हैं। और जो पिछला लगभग 10 साल का समय है, उस 10 साल ने ये प्रगति की है कि हम आज राजीव भाई के उस सपने को साकार करने के लिए, उस सपने के अंदर अपना सपना मिलाने के लिए लगभग हरियाणा से 800-900 किलोमीटर दूर हैं। और ये सफ़र अगले दो दिन में लगभग 300-400 किलोमीटर और लगभग अहमदाबाद तक और पहुंचेगा। उससे आगे भी एक्सटेंड होगा तो वो देखने की बात है। लेकिन जो ये सपना एक पुरोधा ने देखा था पीछे अपने उनसे पहले क्रांतिकारियों का सपना आगे बढ़ाते हुए, बस उसी को पूरा करने के लिए, उसी के कदमों में कदम मिलाने के लिए चले हैं। और कोशिश रहेगी कि आप सब भी साथ रहें, देखते जाएं और लोगों तक बताएं।
मैं नरेंद्र भाई से रिक्वेस्ट करूंगा दो शब्द वो भी अपने साथियों को बताएं या प्रेरित करें। चलिए।
नमस्ते साथियों, जो ये यात्रा है भारत को, गांव को खड़ा करने की, इसमें बड़े अच्छे अच्छे साथी मिल कर के इस संघर्ष में साथ चलने के लिए तैयार हैं। तो जो सपना हमने केवल हरियाणा के लिए देखा था, उसमें खुशी की बात यह है कि हमारे जैसे हर स्टेट में राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, हर राज्य में ऐसे साथी मिल रहे हैं जो हम जैविक खेती के माध्यम से, आयुर्वेद के माध्यम से गौ माता को बचाने का जो अभियान राजीव भाई के सपनों का जो भारत था, व्यवस्थाओं के माध्यम से स्थापित करना चाहते हैं, तो उसमें बहुत अच्छे परिणाम साथियों के माध्यम से मिल करके निकलने के लिए आ रहे हैं। तो सबके लिए ये खुशी की बात है। ये राजस्थान की यात्रा बड़ी ही उत्साहवर्धन यात्रा है, जो अहमदाबाद गुजरात होते हुए पुनः वापस हरियाणा में आकर के समाप्त होगी। तो आपके लिए यही जानकारी।
तो नरेंद्र भाई, जो आप अभी यात्रा उसके लिए प्लान कर रहे हैं, जो अगला जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसके लिए भी जानकारी साथियों को दे दें। दूसरे राज्यों से अगर साथी आना चाहें तो क्या करें, उसके लिए बता दीजिए।
उसके लिए हम दूसरे राज्यों के साथियों से ये निवेदन करेंगे, जो मुख्य मुख्य साथी हैं हरियाणा के सब क्रांतिकारियों को एक जगह हम इकट्ठा कर रहे हैं। जो इंडोर बैठक होगी उसमें कैसे आगे का ट्रेनिंग प्रोग्राम चलेगा, कैसे गांव में जाकर के अब रचनात्मक कार्य किए जाएंगे, क्योंकि बहुत से साथी जो वो जो अपने प्रांत में कैसे उस कार्य को गति दें, वो साथी हम उनको स्थान जगह तिथि बता देंगे कि उस हरियाणा की बैठक में उन सब का भी आह्वान करेंगे कि वो मुख्य मुख्य साथी आगे कार्य योजना समझने के लिए आमंत्रित रहेंगे।
हाँ, मतलब ये है तो मैं आप सभी साथियों को बता दूं कि आप आ, अगर लड़ना चाहते हैं इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर से तो इसके लिए जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। और पहला जो लॉट है इसमें सौ साथियों का तीन दिन का हम प्लान कर रहे हैं। डिपेंड करता है कितने साथियों के पास कितना समय बचेगा, उसके हिसाब से फाइनल करके बता देंगे। लेकिन जो जो साथी इसमें जुड़ना चाहते हैं, अपना नाम वो तो है ही होगा हमारे पास, नहीं होगा तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए। आप किसी भी साथी का नंबर हो, सुनील का, सुशील का, नरेंद्र का, अक्षम जो नरवाल भाई है उसका, विकास सिस्सर का और किन्हीं साथियों का, आप मैसेज कर दीजिए। Nine five one eight one seven double zero double zero पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये मेरा नंबर है, मैं Devender Balhara बोल रहा हूँ और आप उन साथियों से कनेक्ट हो सकते हैं। कोई भी और सवाल है कमेंट बॉक्स में लिखिए। अभी NIDER INDIA वाला चैनल बैन चल रहा है और Devender Balhara, डॉक्टर Devender Balhara अभी चल रहा है। निडर शिक्षा बाई डॉक्टर Devender Balhara, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और फेसबुक पे मैक्सिमम लोगों को बोलिए इसको फॉलो करें। सुशील नरवाल वाला पेज चल रहा है, जनता सरकार मोर्चा का पेज अभी चल रहा है, उनको आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए। तो अभी के लिए इतना ही, बहुत जल्दी आपके साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।